नमस्कार, Pratipaksh Samvad देख रहे हैं आप। आपके साथ मैं हूँ मीनाक्षी रजत। आपको दिखाते हैं कुछ अहम खबरें। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने सीएम कैंप कार्यालय में आयोजित संक्षिप्त कार्यक्रम में 80 ऑक्सीजन कंसंट्रेटर राज्य के नौ जनपदों के लिए रवाना किए। आईसीआईसीआई फाउंडेशन द्वारा राज्य के ग्रामीण और अर्ध शहरी क्षेत्रों के लिए ये 80 ऑक्सीजन कंसंट्रेटर राज्य सरकार को उपलब्ध करवाए गए हैं। देहरादून, नैनीताल, उत्तरकाशी, अल्मोड़ा, चमोली, पौड़ी गढ़वाल, पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग और टिहरी जिलों में ये ऑक्सीजन कंसंट्रेटर भेजे गए हैं। मुख्यमंत्री ने आभार व्यक्त करते हुए कहा कि सभी के सम्मिलित प्रयासों से कोविड से लड़ाई में जीत हासिल की जा सकती है। पिछले कुछ समय में कोविड संक्रमण के मामलों में कमी आई है, लेकिन अभी भी पूरी सावधानी और सतर्कता बरतने की आवश्यकता है। कोविड की तीसरी लहर की संभावना को देखते हुए राज्य सरकार ने पूरी तैयारी की है। हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को लगातार मजबूत किया जा रहा है। उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी ने नई दिल्ली में केंद्रीय मंत्री रेलवे, दूरसंचार, इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी अश्विनी वैष्णव से शिष्टाचार भेंट की। मुख्यमंत्री ने केंद्रीय मंत्री से उत्तराखंड से संबंधित विभिन्न रेल परियोजनाओं पर विस्तार से चर्चा की। मुख्यमंत्री ने रुड़की देवबंद परियोजना में उत्तराखंड राज्य द्वारा वर्तमान तक दिए गए दो सौ छियानवे दशमलव छह सात करोड़ रुपए की धनराशि के अंशदान को पर्याप्त मानते हुए परियोजना के अवशेष कार्यों पर वित्त पोषण रेल मंत्रालय, भारत सरकार और उत्तर प्रदेश राज्य द्वारा किए जाने का अनुरोध किया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि सामरिक उद्देश्य और सीमांत जनपदों के विकास की आवश्यकता को देखते हुए टनकपुर बागेश्वर रेलवे लाइन का नैरो गेज की बजाय ब्रॉड गेज लाइन का सर्वे किया जाए। मुख्यमंत्री ने इसके फाइनल लोकेशन सर्वे की स्वीकृति के साथ ही ऋषिकेश उत्तरकाशी रेल लाइन निर्माण की स्वीकृति का अनुरोध किया है। मुख्यमंत्री ने हरिद्वार देहरादून रेलवे लाइन का दोहरीकरण के लिए 1024 करोड़ रुपए की डीपीआर के साथ ही डोईवाला से ऋषिकेश हेतु सीधी रेल सुविधा उपलब्ध कराने के लिए रायवाला रेलवे स्टेशन पर डायवर्जन लाइन का निर्माण को जल्द स्वीकृति देने का भी आग्रह किया। केंद्रीय मंत्री ने अपने अधिकारों को इन दोनों प्रस्तावों पर आवश्यक कार्यवाही करने के निर्देश दिए हैं। हल्द्वानी मेडिकल कॉलेज और सुशीला तिवारी हॉस्पिटल के प्राचार्य चंद्र प्रकाश भैंसोड़ा को अल्मोड़ा का प्राचार्य बनाया गया है, जबकि हल्द्वानी मेडिकल कॉलेज और सुशीला तिवारी हॉस्पिटल के प्राचार्य की कमान अरुण जोशी के हाथ सौंप दी गई है। इस ट्रांसफर को कई एंगल से देखा जा रहा है। कोई कह रहा है प्राचार्य कुर्सी संभाल नहीं पा रहे थे। पिछले महीने कैबिनेट मंत्री रेखा आर्य के संबंधियों के साथ भी इस ट्रांसफर को जोड़कर देखा जा रहा है। कई लोग कह रहे हैं रोटेशन है, रूटीन ट्रांसफर है। फिलहाल ये परिवर्तन हो गया है। देखते हैं कि कॉलेज और हॉस्पिटल की नई व्यवस्था को अरुण जोशी कैसे संभालते हैं, क्योंकि आए दिन यहाँ लड़ाई झगड़े होते रहते हैं। देवाधिदेव महादेव का पवित्र श्रावण मास शुक्रवार से शुरू होने जा रहा है। विश्व प्रसिद्ध जागेश्वर मंदिर में कोविड प्रोटोकॉल के चलते कई पाबंदियों के साथ श्रद्धालु पूजा अर्चना कर सकेंगे। जागेश्वर मंदिर प्रबंधन समिति के प्रबंधक भगवान भट्ट ने बताया कि दैनिक आधार पर अधिकतम 1000 श्रद्धालुओं के दर्शन की अनुमति दे दी गई है।
आवश्यक पास अरतोला और सांस्कृतिक मंच जागेश्वर पर तैयार बैरियरों से जारी होगा। वहीं बिना दर्शन पास के मंदिर में प्रवेश निषेध रहेगा। मंदिर में दर्शन सुबह साढ़े छह बजे से शाम छह बजे तक किए जा सकते हैं। बताया गया कि मंदिर परिसर में अग्रिम बुकिंग के आधार पर दैनिक आधार पर अधिकतम 100 पूजा संपन्न होगी। बुकिंग मंदिर समिति और अपने परिचित के सम्मानित पुजारियों के माध्यम से न्यूनतम एक दिन पूर्व तक कराई जा सकती है। बिना अग्रिम बुकिंग पूजा की अनुमति नहीं दी जाएगी। मंदिर परिसर में पूजा सुबह सात बजे से शाम साढ़े चार बजे तक होगी। वहीं प्रत्येक पूजा के लिए निश्चित समय तय किया जाएगा। वहीं पूजा में एक परिवार के अधिकतम छह सदस्य ही प्रतिभाग कर सकते हैं। छह से ज्यादा सदस्य होने पर अतिरिक्त रसीद काटी जाएगी। और अब खबर अल्मोड़ा से, जहां बीटीकेआईटी द्वाराहाट अल्मोड़ा कुमाऊं इंजीनियरिंग कॉलेज में विजेश देवी दैनिक वेतन भोगी कर्मचारी के रूप में कार्यरत थीं। 2013 में तबीयत खराब होने की वजह से इंचार्ज से तीन माह की छुट्टी ली और फिर अपना इलाज कराने चली गई, लेकिन स्वास्थ्य ठीक नहीं हुआ तो दो माह का अतिरिक्त अवकाश भी लिया। जब स्वस्थ होकर के वापस आई तब से लेकर आज तक उन्हें कार्य पर नहीं रखा गया है। वहीं जब सूचना आयोग की शरण में गई तो उन्हें पता चला कि उनका निदेशक महोदय के द्वारा रजिस्टर और छुट्टी के प्रार्थना पत्र चोरी हो गए हैं। तब लोक सूचना आयोग देहरादून ने संस्थान को एफआईआर करने के लिए कहा, लेकिन संस्थान ने आज तक एफआईआर नहीं की और लोक सूचना आयोग ने संस्थान के निदेशक को अपने फैसले में कहा कि मेरी विजेश देवी की सेवा पुनर्जीवित की जाए, लेकिन निदेशक महोदय द्वारा गुमराह किया गया और कल देखते हैं आज देखते हैं जैसी बातें कही गई, दिलासा दिलाई गई। वहीं संस्थान से चले जाने पर कार्य करने की अनुमति नहीं दी गई। विजेश देवी बीटीकेआईटी द्वाराहाट अल्मोड़ा में ईसीई विभाग में दैनिक वेतन भोगी के रूप में शिक्षक के पद पर कार्य कर रही थी। करीब छह साल से कार्य पर नहीं रखा गया है, जिसकी वजह से परेशान है। सब जगह कार्रवाई करके देख ली है, लेकिन निराशा ही हाथ लग रही है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री को भी इस संबंध में प्रशासनिक कार्रवाई करके देख लिया, लेकिन कुछ भी आश्वासन नहीं दिया गया है। उनका कहना है कि कोरोना महामारी की वजह से संकट का पहाड़ टूट पड़ा है, जिस वजह से शासन प्रशासन से मदद की अपेक्षा की जा रही है।
फिलहाल मेरे साथ इतना ही। देखते रहिए Pratipaksh Samvad. नमस्कार।